नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर के द्वारा Libararian Grade-3 सीधी भर्ती 2022 जो है वो निकाली गई है और ये आज का ही है 20 मई 2022। तो 460 पदों पे ये भर्ती होगी। तो और इसके बारे में बात करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो भर्ती का नाम जो है वो है Libararian Grade-3 और 2022। कितने पद हैं? 460 पोस्ट हैं। इसके बाद में जो मेन मेन पॉइंट है उन पे बात कर लेते हैं। आवेदन प्रक्रिया जैसे आप हमेशा फॉर्म लगाते हैं उसी तरह से आवेदन प्रक्रिया है। और ये किस कैटेगरी में कितनी सीट है वो सारी डिटेल में इस विज्ञप्ति में दी गई है। इसके बाद में देखिए पात्रता और शैक्षणिक योग्यता कि ये फॉर्म कौन लगा सकता है। सीनियर सेकेंडरी, साथ ही सरकार राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त पुस्तकालय विज्ञान में प्रमाण पत्र, पुस्तकालय और सूचना विज्ञान में स्नातक, पुस्तकालय और सूचना विज्ञान में डिप्लोमा। तो सरकार या राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त पुस्तकालय विज्ञान के अंदर ये आपका कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसमें सबसे ज्यादा विद्यार्थी जो हैं वो ये सर्टिफिकेट लेने की ही कोशिश करते हैं कि प्रमाण पत्र मिल जाए। तो या तो यह होना चाहिए बारहवीं के बाद में, मतलब बारहवीं कम से कम न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता ट्वेल्थ क्लास है वो होनी चाहिए। उसके बाद फिर आपके पास या तो ये सर्टिफिकेट हो या फिर पुस्तकालय और सूचना विज्ञान में आपकी ग्रेजुएशन हो या फिर पुस्तकालय और सूचना विज्ञान में आपका डिप्लोमा हो। तो इन तीनों में से कोई एक योग्यता आपके पास में होनी चाहिए और बारहवीं तो होनी ही चाहिए, वो न्यूनतम योग्यता है। इसके बाद में इस भर्ती हेतु निर्धारित शैक्षणिक योग्यता के अंतिम वर्ष में सम्मिलित होने वाले या सम्मिलित हो रहे हैं अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे, परंतु निर्धारित शैक्षणिक योग्यता इस भर्ती की परीक्षा तिथि से पूर्व अर्जित करनी अनिवार्य होगी। जो भी शैक्षणिक योग्यता है वो आपके एग्जाम जब होगा उस एग्जाम की डेट से पहले पहले आपके पास में वो अर्जित होनी चाहिए। बाकी अन्य योग्यताएं जैसे स्वास्थ्य, ये चीजें हो गई। फिर उसके बाद राष्ट्रीयता, आयु 1 जनवरी 2023 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो लेकिन 40 वर्ष का नहीं हुआ हो, परंतु जिस भर्ती विशेष में सीधी भर्ती के पदों के लिए भर्ती नहीं हुई हो और यदि कोई आवेदक उस वर्ष की भर्ती की आयु की दृष्टि से पात्र था तो उसे आयु की दृष्टि से पात्र माना जाएगा, किंतु यह छूट 3 वर्ष से अधिक नहीं होगी। तो ये जो लाइब्रेरी वाली भर्ती आई है ये 2018 के बाद नहीं होने के कारण आवेदकों को अधिकतम आयु सीमा में 3 वर्ष की छूट और दी जाएगी।
तो जो जनरल कैंडिडेट है, जो 40 वर्ष की आयु यहाँ लिखी है, वो 43 एज तक जनरल कैंडिडेट जो है ये फॉर्म भर सकता है। अब जैसे मान लीजिए किसी की एज अभी अगर इकतालीस है, बयालीस है या 43 अभी नहीं होगी इस डेट तक, तो इस डेट तक 43 का नहीं होना चाहिए, तो वो विद्यार्थी भी फॉर्म लगा सकता है। बाकी जैसे अलग अलग कैटेगरी के अंदर ये छूट है अधिकतम आयु सीमा में, तो जैसे सभी के लिए होती है वैसे ही है। उसके बाद है कि परीक्षा शुल्क जमा कराने और ऑनलाइन आवेदन भरने की जो अवधि क्या है, तो परीक्षा शुल्क राज्य के निर्धारित ई मित्र कियोस्क, जन सुविधा केंद्र, net banking, ATM, debit card, credit card के माध्यम से 26 मई 2022 से 24 जून तक जो है वो जमा कराया जा सकता है। और ऑनलाइन आवेदन पत्र जो है वो 26 मई से 24 जून तक जो है रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट पर बोर्ड की वेबसाइट पर भरे जा सकते हैं। इसके उपरांत लिंक निष्क्रिय हो जाएगा। तो अगर आपको भरना है तो लास्ट डेट का वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि लास्ट डेट तक आते आते फिर जो साइट है वो थोड़ी हैंग होने लग जाती है, विद्यार्थियों की संख्या बढ़ जाती है, तो कई बार बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है कि और अगर लास्ट डेट अगर ये नहीं बढ़ाए मान लीजिए, तो फिर तो फॉर्म नहीं भर पाएगा विद्यार्थी। तो शुरू के 10-15 दिन के अंदर अंदर जो है वो फॉर्म लगा देना चाहिए अगर आपको भरना हो तो। परीक्षा का माह और दिनांक, संभावित माह लिखा है सितंबर 2022। तो बाकी ये सूचना वगैरह आगे दे दी जाएगी। तो ये जो बेसिक इसमें इंफॉर्मेशन है वो आपको बता दी मैंने। और पुस्तकालय अध्यक्ष ग्रेड थर्ड के पदों हेतु परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम तो जो है वो साइट पर जल्दी इनके द्वारा उपलब्ध करवा दिया जाएगा। और बाकी जैसे इसमें राजस्थान जीके जो आता था अलग से, जैसे सौ प्रश्न, डेढ़ सौ प्रश्न आते थे, पचास क्वेश्चन राजस्थान जीके के और सौ प्रश्न लाइब्रेरी साइंस के। तो राजस्थान जीके का जो कंप्लीट कोर्स है वो उपलब्ध है लाइब्रेरी साइंस के लिए, राजस्थान जीके के नाम से ही है, राजस्थान जीके स्पेशल कोर्स के नाम से। पिछली बार 2018 वाली वैकेंसी थी, उसके लिए भी बहुत सारे विद्यार्थियों ने लिया था और 90 परसेंट से ऊपर नंबर जो हैं वो उसी पूरे थे कोर्स में से, नोट्स में से, वीडियो लेक्चर में से। तो अब में से आप में से कोई विद्यार्थी अगर लेना चाहे तो जो ऐप है उसके माध्यम से ले सकता है। और अगर आपको कोई लगती है कि नहीं आवश्यकता नहीं है, आपका राजस्थान जी के अच्छा है, तो फिर ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आप तैयार कर सकते हैं या ऑलरेडी आपने जैसे कोर्स ले रखा है किसी का, आपको लगता है कि नहीं हमें और रिक्वायर नहीं है, तो कोई ऐसी जरूरी नहीं है।
बस आपकी तैयारी जो है वो इसमें अच्छे से होनी चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।